Amazon SEO और Listing Optimization पर मैंने काफी वीडियोज बनाए हैं और आप सभी लोगों ने उनसे काफी कुछ सीखा है और धेर सारा प्यार दिया है Like बटन दबा के लेकिन कुछ Sellers का सवाल है कि हम ये कैसे पता करें कि हमारी Listing किन-किन Keywords के लिए Optimize हुई है और उन पर कितना Traffic आ रहा है और क्या हम अपने Competitors से भी अपने आपको Compare कर सकते हैं जिससे फर्दर हम अपने Product की Visibility and Sales ग्रो कर पाएं तो अब आपकी Tension खतम आज मैं आपको Step by Step दिखाऊंगा कि कैसे आप वो Keywords पता कर सकते हैं जिनकी वज़े से आपकी Listing पर Traffic आ रहा है और साथ में आप Traffic Proportions, Impressions, Ranking and Conversion Rate भी पता कर सकते हैं और Best Part ये है कि आप ये सभी Details अपने Competitor Listings की भी निकाल सकते हैं और उनको Compare भी कर सकते हैं to Improve Your Sales मेरा नाम है Saurab, आप देख रहे Amazing Marketer Let's Learn Something New Today तो अपनी या Competitor Listing की Traffic Related Insights निकालने के लिए हम एक Tool का Use करेंगे जिसका नाम है Seller Sprite तो सबसे पहले आपको Seller Sprite Dashboard में Login ले लेना है और उसके बाद आप Tool section में आएंगे तो यहाँ पर आपको एक Option दिखेगा Traffic Comparison इस पर आप Click करेंगे तो इस तरीके का Dashboard आपके सामने खुल जाएगा तो First of All अगर आप किसी अलग Marketplace में Sell कर रहे हैं Let's Supposed .com में, Canada में, Japan में तो आप यहाँ पर Marketplace Select कर लीजेगा अभी हम इंडिया के लिए comparison analysis करेंगे तो हम India Select कर रहे हैं यहाँ पर आपको अपना ASIN डालना है या जिस भी ASIN को आप compare करना चाहते हैं इसका traffic जानना चाहते हैं उसका purchases जानना चाहते हैं कितनी sell हो रहा है, कितना conversion share है, proportion है यह सब चीज़े हम इसमें देखेंगे और कैसे उसको फर्दर हम compare करेंगे अपने competitor से वो भी मैं आपको दिखाऊँगा तो सबसे पहले चलते हैं Amazon पे और वहाँ पे हम कुछ ढूंते हैं तो जैसे हम collapsible storage organizer हमने निकाल ली है तो आज हम इस product का पुरा comparison करेंगे क्या traffic है, कौन से keywords traffic drive कर रहे हैं, कितना sale है, कितना conversion है तो यहाँ पे मैं मान के चलता हूँ जो हमारा यह जो पहला product है Renva Collapsible Fabric Storage Organizer यह हमारा product है, ठीक है तो सबसे पहले हम इसको analyze करते हैं, तो इसका हम a scene copy कर लेते हैं और इसको seller spread tool में डाल देते हैं ठीक है, and click on search आप इसके बाद यहाँ पे click करेंगे and इस तरीके से आप देखेंगे यह जो हमारा product है, यहाँ पे आ चुका है और उससे related सारा data यहाँ पे आ चुका है तो आप देख सकते हो, यहाँ पे list of keywords आ गए है keyword phrases आप देखेंगे कि किन-किन keywords पे यह product appear हो रहा है, ठीक है, तो laundry basket for clothes, wardrobe organizer for clothes, organizer storage box clothes organizer for wardrobe, storage box इस तरीके से आप देखोगे तो बहुत लंबी list है keywords की जिस पे यह appear हो रहा है टोटल जो results हमारे पास आए है that is 512 तो इतने search results हमारे पास आ चुके हैं इस ASIN के लिए इसके बाद आप देखोगे कि competitive ASIN यहाँ पे एक ही दिखा रहा है क्योंकि हमने एक ही ASIN डाला है ABA rank, Amazon Brand Analytics rank यहाँ पे दिखा रही है, यहाँ पे 404 है इस product की, इस ASIN की 404 है अगर कोई laundry basket for clothes keyword search करता है वैसे ही wardrobe organizer for clothes पे 959 है similarly organizer storage box पे 1040 है and so on तो अभी मैं यह data आपको समझा देता हूँ जब हम अभी competitor का analysis करेंगे सब नए दूसरे competitors को compare करेंगे तब आपको ज़्यादा clarity आएगी और मैं यह भी बताऊँगा कि इस tool को आप कैसे use कर सकते हो अपने benefit के लिए comparison के बाद तो next is monthly searches monthly searches आप देखोगे कि कितने लोग सर्च कर रहे हैं अगर हम इस keyword को देखें laundry basket for clothes को monthly 86,951 searches हो रही है daily basis पे आप देखेंगे तो 2,898 इसी तरीके से जो second keyword है world of organizer for clothes उसके लगबग almost 50,000 के around searches हैं और जो daily searches है वो 1600 प्लस है similarly for the third keyword organizer storage box 42,000 प्लस and 1400 प्लस daily basis पे तो इस तरीके से आप कर सकते हैं next important parameter जो metric है वो है monthly purchases तो आप monthly purchases आप देखोगे कि इस keyword की वज़े से laundry basket for clothes की वज़े से लगबग 28,951 almost 2900 units sold हो रही है जिसमें इस keyword की वज़े जो conversion percentage है वो है 3.33% तो इस तरीके से देखते है मैं second example को आपको थोड़े detail में समझाता हूँ क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा data जादा है यहाँ पे wardrobe organizer for clothes है जिसका 1.71% click share है click share से मतलब यह है कि कितना percentage of traffic है जो इस ASIN को मिल रहा है इस keyword की वज़े से चीक है overall traffic में से 1.71% traffic इस ASIN को मिल रहा है उसके बाद आप देखोगे कि इस keyword की वज़े से overall monthly sales कितने हो रहा है monthly sales मतलब monthly purchases लोग कितना खरीद रहे है तो monthly sales हमारे यहाँ पे है almost 1400 जिसका conversion percentage है 2.85% मतलब 1400 लोगों में से लगबग 2.85% लोग इस keyword को सर्च करने के बाद जब listing पे आते हैं तो purchase करके जाते हैं next is impressions कितने लोगों को यह product दिख रहा है तो आप देख सकते हैं कि water of organizer for clothes लगबग 13,21,458 लोग देख पा रहे हैं first वाला जो keyword है laundry basket for clothes उसको 18,00,000 से जादा लोग देख चुके हैं अभी तक तो इस तरीके से यह सारा data है next is clicks कितने लोग क्लिक कर रहे हैं तो देखा 18,00,000 लोगों ने लेकिन laundry basket for clothes को सिर्फ 42,000 लोगों ने क्लिक किया है similarly water of organizer for clothes को 13,00,000 लोगों ने देखा हैं लेकिन 22,000 कुछ लोगों ने सर्च किया है and similarly data for the rest of the keywords ठीक है next is total number of products कितने हैं अगर laundry basket for clothes जो keyword है यह कितने products के listing में यह keyword है तो आप देखोगे 17,000 से यदा ऐसे products हैं जिसमें यह keyword यूज हो रहा है water of organizer for clothes 35,000 से यदा ऐसे products है organizer storage box 27,000 से यदा ऐसे product हैं तो इस तरीके से आप यह चीज़ें देख सकते हैं आप चाहो तो इस सभी data को आप sort भी कर सकते हो let's suppose मुझे वो देखना है कि किस keyword में monthly purchases जाना है तो आप simply click करेंगे तो आप इस पे देखेंगे data sort हो जाएगा तो सबसे यदा laundry basket for clothes पे है जो के 2800 प्लस तो इस पे सबसे जादा monthly sale इस keyword की वज़े से हो रही है तो यहाँ पे ये click share वाला जो पूरा dashboard है ये आपको समझ आ गया होगा next is weekly searches तो आप देखोगे कि weekly searches में आप देखोगे सिर्फ ये data हमारा जो ASIN है इसका data change हुआ है तो यहाँ पे पहले click share आ रहा था वहीं पे अगर कोई clothes organizer for wardrobe अगर साच करता है तो लगबग 2200 प्लस लोग ऐसे हैं जो हमारे product देख रहे हैं चीक है यह जिनको दिखता है the next is organic rank तो आप यहाँ पे ये देख सकते हैं कि हमारे product की organic rank कितनी है तो यहाँ पे आप देखोगे storage box पे जो हमारी organic rank है वो है 142 P3 का मतलब है page 3 page 3 पे 29th position पे हमारे है तो this product ranks on page 3 29 जिसकी actual rank जो मलब अगर सीधे rank calculate करे है which is 142 वहीं पे cupboard organizer for clothes है 68 position पे page 2 के 19th position पे हम लोग आ रहे हैं तो इस तरीके से आप यहाँ पे अपने ASIN की rank भी देख सकते हैं next is sponsor product rank अगर आप ads run कर रहे हैं तो आप अपनी भाँ पे भी rank check कर सकते हैं तो यहाँ पे आप देखोगे basket के ऊपर इस product की sponsor product rank आ रही है 122 page 2 पे 57 तो इस तरीके से आप product की rankings भी चेक कर सकते हैं आगे चलते हैं and distribution तो distribution बहुत interesting insight है इसको आपको समझना होगा तो distribution में आप देखोगे laundry basket for close जो है जो यह first वाला है इस पे जो इसका यह appear हो रहा है यह कैसे appear हो रहा है यह organically appear हो रहा है इसलिए यहाँ पे organic लिखा हुआ है wardrobe organizer for close के case में यह organic के साथ साथ sponsored brand वीडियो भी इसका appear हो रहा है तो ऐसे ही आप नीचे आएंगे तो इसमें Amazon Choice highly rated यह साब आता है तो अभी हम जब competitors की भी lists, essence यहाँ पे डालेंगे तो हो सकता है वो data यहाँ पे दिखे तो overall आप अपने essence को यहाँ पे analyze कर सकते हैं वो insights निकाल सकते हैं कि कौन से keyword की वाई से मुझे कितने impressions मिल रहे हैं और impressions मैं से मुझे कितने clicks मिल रहे हैं and finally कितने conversion हो रहे हैं तो इस सरीके से आप ये keywords भी select कर सकते हो अपने listing में या ads में use कर सकते हो तो अब हम चलते हैं और competitor essence को भी इंक्लूड करते हैं इस comparative analysis में चीक है तो उसके लिए हम क्या करेंगे उसके लिए हम यहाँ पे हम आने कुछ और ऐसे ही similar product खोल ले हैं तो उनके जो essence हैं वो हम copy कर लेते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं तो मैंने यहाँ पे चार essence पेस्ट कर दी हैं आप up to 10 essence compare कर सकते हैं तो मैं just for this video जिससे video छोटा रहा है तो मैं चार essence को consider कर रहा हूँ और उसके यहाँ पेस्ट करने के बाद आप search button पे click करेंगे उसके बाद आप देखोगे कि जहाँ पे यह जो हमारा पहला essence था इसके साथ मेरे remaining 4 essence भी आ चुके है जो की मेरे competitor है चीक है तो अब हम इसको अच्छे से analyze करते हैं तो आप देखोगे click share से शुरू करते है click share आप देखोगे कि organizer storage box पे जो हमारा essence है उसकी बिल्कुल भी click share कोई भी नहीं है second जो product है I think Kuber Industries वाला इसका भी कोई click share नहीं है लेकिन वहीं पे जो पंची स्टोर है वो उसका जो click share है वो है 8.42% ठीक है बाकी दोनों का भी click share नहीं है वहीं पे आप storage box के case में देखेंगे तो कुबेर इंडस्ट्री वाले product ने काफी dominance create किया हुआ है highly searched at 23.48% का click share है तो जाहता है लोग इस पे click कर रहे है वहीं पे नीचे आप आएंगे covered organizer for close पे भी 11.11% का highly searched click share है word of organizer जो की बहुत ही competitive keyword है उस पे uber industry 50% का dominance लेके बैठा है 50.92 अल्मोस 51% का तो this is the way कि आप देख सकते हो कि आपके competitor किस keyword पे कितना better perform कर रहे है इसके बाद आप competitive vaccine obviously हमने 4 डाले हैं तो यहाँ पे 4 का number आ रहा है इसके बाद आप देखोगे ABA rank जो की है 1040 monthly searches आपको यहाँ पे दिख जाएंगी daily searches दिख जाएंगा monthly purchases दिख जाएंगे इसके बाद impressions, clicks, products यह सभी चीजें इस keyword पे आपको दिख जाएंगे Organizer for Stories Story box के case में भी आप देख सकते हैं कि जो हमारा click share है हमारे product का which is 1.34 जो second हमारा competitor है 23.48 third का 0.11 fourth का नहीं है and fifth का 2.51 and similarly ABA rank 993 monthly searches 32,000 plus monthly purchases 85 impressions 7,000 plus clicks 13,000 plus and products जो appear हो रहे हैं इस keyword पे वो हैं 50,000 से जादा and demand to supply ratio है 0.6 तो इस सरीके से आप देख सकते हैं तो अभी हम इसको और comparison में जाते हैं और इसको देखते हैं weekly searches क्या हैं इसकी तो weekly searches में आप देखोगे कि estimated weekly impressions जो हमारे product पे आ रहे हैं storage box पे वो हैं 646 वहीं पे जो हमारा competitor है वो इस keyword पे storage box पे 7,000 impressions generate कर रहा है जो second competitor है वो 90 कर पा रहा है fourth कुछ नहीं कर पा रहा है और fifth हमारा 25,000 प्लस से यदा कर रहा तो obviously इनकी listings में इस keyword का बहुत ही अच्छे से use हुआ है इसलिए ये लोग इतना अच्छा impression generate कर पा रहे हैं obviously there are other factors also जो role play करते हैं यहां पे but still यहां पे आपको एक opportunity दिखती है कि अगर मेरे impressions 7,60,000 है monthly जो searches है वो 32,000 से जादा है तो obviously आपको अपने listing में इस keyword पे काम करना चाहिए next is organic rank तो organic rank अगर हम देखेंगे तो आप देखोगे storage box पे हमारी 142 थी rank जैसा हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा था जब हम self analysis कर रहे थे अपने ASIN का वहीं पे जो हमारा competitor है वो 98 position पे है वो page 2 पे 34th rank है उसकी और जो हमारा 4th competitor है उसकी 78 है तो इस तरीके से आप देख सकते हो यहीं पे आप देखो covered organizer for clothes के case में जो हमारा 4th competitor है उसकी organic rank 4th है वो 4th position पे है page 1 पे 4th position तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि वो कैसा perform कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं अब आप देखोगे कि बले ही जो हमारा second competitor है इसके click share बहुत ज़ादा है impressions ज़ादा है लेकिन आप यह देखोगे जो 4th competitor है उसकी organic rank बहुत अच्छी दिख रही है मुझे यहां पे आप देखोगे 4th position पे है 13th position पे है 3rd position पे है 9th position पे है जबकि these are highly competitive keywords one word है वो organizer and storage organizer तो this is really good आप organizer box पे 5th position पे है तो obviously यह भले ही हो सकता है नया product हो या काफी time से sell कर रहे हो लेकिन obviously यह ज़्यादा better perform करेंगे longer run ठीक है next is SP rank sponsor product rank देख लेते हैं तो आप देखेंगे कि जो हमारा second competitor है उसकी जो storage box पे rank है वो है 113 वाकी लोगों की अभी कोई rank नहीं दिख रही है और इसी की rank है कि हमारा जो organizer storage box है इस पे हमारा जो distribution है वो किस-किस type का है वो organic और sponsored brand वीडियो का है वहीं पे जो second product है जो हमारा first competitor है वो है HR highly rated हाई रेटेड है ये ठीक है second competitor है वो है organic and SB वीडियो same है जो हमारा fourth competitor वो organic है इसी वे आप नीचे आओगे तो आप यहाँ पे देखोगे कि storage box for clothes के case में हमारा product organic है लेकिन ये HR और SPSP is sponsored product चीक है तो इस तरीके से आप देख सकते हैं अभी इन products पे कहीं पे AC नहीं आ रहा है Amazon choice भी आता है ऐसे बहुत सारे distribution factors यहाँ पे आते हैं तो यह वाला जो keyword है जो हमारा second competitor है वो organically भी आ रहा है Amazon choice भी उसके पास है और sponsor brand video भी उसका appear हो रहा है तो इस तरीके से आप चीजे कर सकते हैं तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमाई searches कितने हैं monthly purchases कितने हैं तो अब मैं आपको बताता हूँ कि इस tool को कैसे better तरीके से use करना है तो अभी जैसे हमें ये पता करना है कौन से keyword की वैसे हम जादा से जादा conversion drive कर सकते हैं तो अभी आप देखोगे यहाँ पे 0, 1, 2, 3 ऐसे हैं अब हमें ये figure out करना है कि किस keyword की वैसे purchase rate हाई है ऐसा कौन सा keyword है जिसकी वैसे sales जादा हो रही है तो उस case में हम क्या करेंगे filters का use करेंगे हम यहाँ पे filter पे click करेंगे and purchase rate में हम यहाँ पे कि हम चलते हैं कि हमें minimum 3% चाहिए 3% से उपर वाले जितने भी keywords है वो मेरे काम के है तो आप देखोगे यहाँ पे सारे जो monthly purchases के नीचे जो purchase rate है वो change हो गया है जितना भी 3% से उपर है वो सारे आ गया तो storage organizer एक अच्छा keyword है जिस पे हमें खिलना चाहिए क्योंकि इसका conversion rate हाई है storage box for clothes भी similar है 3.59 हमारा bangle organizer story box अगर आप bangle related कर रहे हैं तो socks organizer है तो इस तरीके से आप कर सकते हैं clip card shopping, online shopping doesn't make sense तो obviously इस keyword को आप discard कर देंगे तो obviously आपको थोड़ा सा smartly और थोड़ा सा दिमाग तो लगाना ही पड़ेगा अब IKEA storage organizer है doesn't make sense तो इस तरीके से आपको keywords sort भी करने पड़ेगा तो filters का use करें filters का use करके आप बहतरी insights नकाल सकते हैं बढ़िया keywords नकाल सकते हैं तो अब आपको यह समझ आ गया है कि मेरे को better purchase rate वाले keywords लेने हैं लेकिन इसमें भी बहुत सारे keywords है तो इनको कैसे sort करना है तो I always recommend कि long tail keywords ज़्यादा better होते हैं तो उस case में आप कम से कम 3 से 4 word के keywords यूज़ करिए तो हम filters में फिर जाएंगे और यहाँ पर word count डाल देंगे minimum 3 तो मुझे minimum ऐसे keyword चाहिए जिनका conversion rate 3% के उपर हो and minimum 3 word हो उसके अंदर तो आप देख सकतो हैं यहाँ पर storage box आचुका है Bengal organizer for storage box यह वाला आप discard कर देंगे flip card वाला नीच आएंगे organizer for wardrobe, box for storage dress organizer for wardrobe तो यह बहुत ही अच्छे तरीके से आपको keywords दे देता है आपको इस तरीके से यहाँ पर filter use करना है और जो भी आपको keywords निकालने है conversion rate पे, number of count पे, searches पे, click share पे तो आप इस filter mechanism का use करके इस dashboard का use करके, वो सब आप निकाल सकते है next is, कि let's suppose आपको यह keyword अच्छा लग रहा है storage box for clothes, ठीक है तो इस case में आप जब right में जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक historical data भी देखने को मिल जाता है इस keyword का, तो आप इस पे click करेंगे तो आपके सामने यह historical data खुल जाएगा weekly basis पे, ठीक है, तो आप देख सकते हैं यह keyword कैसा perform कर रहा है, storage box for clothes अगर आप monthly देखना चाते हैं, तो आप monthly भी इसको check कर सकते हैं, ठीक है इसके बाद आप इसकी click concentration वगेरा check कर सकते हैं, कि conversion share कितना है, PPC bid अगर आप देखना चाते हैं, तो वो आप देख सकते हैं, कि minimum bid कितनी जा रही है, maximum कितनी है, selected कितनी है, इसके अलावा, आप market analysis करना चाते हैं, तो वो देख सकते हैं, कि products कितने हैं, product के proportion कितने हैं और यह data आपको month over month मिल जाता है, तो इस तरीके से आप कर सकते हैं, ratings देख सकते हैं, star ratings देख सकते हैं, बहुत ही extensive tool है यह, seller sprite मैंने बहुत बार बोला है, and one should definitely go for it, आपको check करना चाहिए, कि now the next is, कि अब आपको purchase rate समझा गया, words count समझ आगे, तो सब filter लगा लिये, दिमाग लगा लिया, finally आपने figure out कर लिया, कि भाई मेरे को कौन-कौन से keywords काम के हैं, ठीक है, अब अगर आपको यह बता चल गया है, कि आपके keywords कौन से काम के हैं, तो उनको कैसे use करना है, ठीक है, तो उसके हम my list में add करतेंगे, तो आप यहां पे जैसी क्लिक करेंगे, तो आपके सामने यहां पे इस तरीके का एक pop-up खुल जाएगा, इसके बाद आप चाहें तो एक नया folder बना सकते हैं, और उसका नाम दे सकते हैं, और कि my list, my keywords for organizer, अगर आप multiple products set कर रहे हैं, या कुछ और किसी और basis पे आपने parameters लगाए हैं कि यह मेरे purchase rate वाले keywords हैं, यह मेरे word count वाले keywords हैं, या मेरी monthly searches वाले keyword है, impression based and so on, तो इस तरीके से आप overall traffic comparison जो tool है seller spread का बहुत ही amazing tool है, इसको आप इस तरीके से use कर सकते हैं, तो इस तरह आप किसी भी ASIN का traffic चेक कर सकते हैं, seller spread tool का link description में दे दिया है, also यह tool आपको बहुत सारे features देता है, कुछ free हैं और कुछ paid हैं, लेकिन अगर आप paid tool लेने का सोच रहे हैं, तो 35% discount जरूर अवेल कर सकते हैं, by using code MA30, account बनाते वक्त MA30 code यूज़ करना ना भूलें और अगर कोई भी doubt है, तो मुझे comments में पूछ सकते हैं, या one-on-one consultation book कर सकते हैं, finally keep selling, keep smiling कर सकते हैं